दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम HafteKiBaat में आपका स्वागत है। अपने देश की राजनीति भी बड़ी दिलचस्प है, इस पर कोई मुहावरा फिट नहीं बैठता हमेशा। अभी जैसे कहा जाता है आमतौर पे सियासत में कि जब कभी जनता पर, डेमोक्रेसी के अंदर, लोकतंत्र के अंदर जनता पर जब जब बहुत परेशानियां आती हैं, जनता जब तबाह होने लगती है, जनता को लगता है कि अब सब कुछ बदला जाना चाहिए, तो ज़रूर कोई ना कोई उभर जाता है विकल्प, कोई ना कोई सूरत हाल नज़र आता है। लेकिन अपने देश के बारे में ऐसा नहीं कहा जा सकता। आज अगर आप देखिए तो इस सरकार की जो राजनीतिक प्रशासनिक विफलताएं हैं वो पहाड़ जैसी हैं, लगता है कि अंबार लग गया है विफलताओं का। लेकिन इसके बावजूद अगर आप देखिए तो विपक्ष को लेकर, विकल्प को लेकर जनता में उतनी सुगबुगाहट, उतनी एक एक्सेप्टेबिलिटी या उतनी उत्सुकता नज़र नहीं आती। स्टेट्स, बहुत सारे रीजन्स, वहाँ पर जो पहले से विकल्प हैं उनको अगर छोड़ दिया जाए तो नेशनल, राष्ट्रीय स्तर पर उस तरह की एक वैकल्पिक शक्ति उभरती कोई नज़र नहीं आ रही है। और जो बड़े विपक्षी दल हैं देश के, उनका हाल इतना बुरा है। रीजनल पार्टीज जिनको कहा जाता है, या जो अभी भी भले ही वो राष्ट्रीय दल हैं कई बार, लेकिन रीजन स्तर पर वो सेंटर बिल्कुल सीमित हो गए हैं। अगर उनको छोड़ दिया जाए तो अपने आप को जो कश्मीर से कन्याकुमारी तक अपना फैलाव मानने वाले जो दल हैं उनकी स्थिति देखिए। मैं बात कर रहा हूं कांग्रेस पार्टी की। अब कांग्रेस पार्टी की सरकार पंजाब में है, लेकिन कांग्रेस अपने अंदर ही लड़ रही है। कौन कांग्रेस का मुखिया होगा, कांग्रेस का मुख्यमंत्री चेहरा कोई बनेगा या नहीं बनेगा, मौजूदा मुख्यमंत्री को बनाया जाए या ना बनाया जाए, प्रदेश कांग्रेस का अध्यक्ष अगर नया होगा तो कौन होगा, Navjot Singh Sidhu होंगे या दो दो तीन तीन अध्यक्ष होंगे। I mean, इतने बेशुमार सवाल इस पार्टी के समक्ष हैं जो एक सूबे में अच्छा खासा कई साल से राज कर रही है। पिछले डेढ़ दो सालों से जरूर इसकी हालत बहुत ख़राब है अगर देखा जाए तो, क्योंकि जो मुख्यमंत्री Amrinder Singh हैं, शुरू के ढाई साल लगा कि बहुत ठीक ठाक चल रही है चीज़ें, लेकिन इधर पंजाब की जनता उनसे भी काफ़ी नाराज़ है। लेकिन शिरोमणि अकाली दल, शिरोमणि अकाली दल जो वहाँ का मुख्य विपक्षी दल है, जिसको हराकर एक समय Amrinder Singh ने कांग्रेस की सत्ता वहां पर स्थापित की, वो शिरोमणि अकाली दल स्वयं बेहद बेहद बुरी स्थिति में है। लोग उससे भी बहुत नाराज हैं। तो एक कुल मिलाकर पंजाब में विकल्पहीनता दिखाई देती है। भारतीय जनता पार्टी का वहां कोई नाम लेवा भी नहीं है। आम आदमी आदमी आम आदमी पार्टी उछल कूद कर रही है, कोशिश कर रही है कि काश Navjot Singh Sidhu की बात न बने कांग्रेस में तो हमारी तरफ आ जाएं तो हम कुछ कर लेंगे। तो ये पूरा उहापोह की स्थिति है और इसका मज़ा जो है उठा रही है वो भारतीय जनता पार्टी, जो पंजाब में जिसका कोई स्टेक नहीं है, जिसे कुछ नहीं करना है, जो केवल उसी तरह से खेल खेलना चाहेगी जैसे उसने तमिलनाडु में अन्ना द्रमुक के साथ मिलकर किया था। लेकिन पता नहीं क्या होगा पंजाब में, क्या वो द्रमुक की तरह कोई ताकत उभर कर सामने आएगी? अभी तो फिलहाल नहीं लगता। अब आप आइए उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में प्रियंका गांधी, जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो उत्तर प्रदेश के दौरे पर हैं। वो लखीमपुर खीरी भी गई, वो तमाम नेताओं से अपने मिली, कार्यकर्ताओं से मिली, लखनऊ में अन्य जगहों पर आगे भी वो और उनके कार्यक्रम हैं। लेकिन इसके बावजूद कि वो कांग्रेस पार्टी उत्तर प्रदेश में सही एजेंडे पर काम कर रही है, उसने सही उसके नारे हैं, लोगों से मिलने जुलने का जो जो अब आप देखिए समाजवादी पार्टी की जिस महिला कार्यकर्ताओं से वो मिली हैं लखीमपुर खीरी जाकर प्रियंका गांधी, उनसे समाजवादी पार्टी के टॉप लीडर्स भी नहीं मिले थे, लेकिन वो गई और मिली। उन्होंने कहा ये महिलाओं का मामला है, इसमें कोई पार्टी बंदी नहीं होनी चाहिए, ये अच्छी बात है। इसके बावजूद कि प्रियंका गांधी और उनकी पार्टी, उनके प्रदेश अध्यक्ष बहुत शानदार राजनीतिक कार्यकर्ता हैं और हमेशा एक्टिव रहते हैं, लेकिन इसके बावजूद उस पार्टी को उत्तर प्रदेश की आवाम में वो एक्सेप्टेबिलिटी आज भी नहीं है जो तीन दशक पहले हुआ करती थी। कांग्रेस पार्टी ये भी नहीं तय कर पा रही है कि उसकी प्रदेश में कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है, किन सामाजिक समूहों की या पूरे अवाम की अगर वो पार्टी के रूप में इमर्ज करना चाहती है तो वो क्या एजेंडे ले, क्या इश्यूज उठाए। तो उससे ओबीसी नाराज है, उससे दलित नाराज है, मुस्लिम माइनॉरिटी के लोग जो नेशनल लेवल पर भले कांग्रेस से थोड़ी बहुत खुश हो सकते हैं, लेकिन प्रदेश स्तर पर वो भी बहुत नाराज, माने बहुत सुखी नहीं और बहुत खुश नहीं है। तो ले देकर कांग्रेस पार्टी को उत्तर प्रदेश में अपर कास्ट पर यकीन है कि शायद अपर कास्ट का एक सेक्शन बीजेपी से जो नाराज है वो उसकी तरफ आ जाएगा, लेकिन वो कांग्रेस को अच्छी तरह मालूम होना चाहिए कि उससे उसकी बात नहीं बनती। 2017 के चुनाव में दोस्तों समाजवादी पार्टी के साथ अलायंस किया था असेंबली में इस पार्टी ने, कांग्रेस ने, और उसको महज सात सीटें मिली थी, सात सीटें। और प्रशांत किशोर प्रशांत किशोर उसके एडवाइजर थे, उसके चुनाव स्ट्रेटजिस्ट थे।
जो इस वक्त भी कांग्रेस पार्टी के साथ काफ़ी गलबहियां किए हुए हैं। पता नहीं भविष्य क्या होगा, लेकिन अभी उनका मिलना जुलना कांग्रेस के नेताओं से शुरू हो गया है। तो 2017 के चुनाव में जिस बुरी तरह प्रशांत किशोर के एडवाइस और स्ट्रेटजी के बावजूद जिस तरह से कांग्रेस पार्टी हारी और जिस तरह I think जो समाजवादी पार्टी थी वो भी 47 सीटों तक सिमट के रह गई और 300 से ज़्यादा सीटें लेकर भारतीय जनता पार्टी वहां पर थम्पिंग मेजॉरिटी से जीत गई। तो मेरा ये कहना है कि ऐसी स्थिति में कांग्रेस पार्टी उत्तर प्रदेश, जो उसका बहुत पुराना स्टेट रहा है, जहां वो लंबे समय तक राज करती रही, लेकिन जिसने अवाम के एक बड़े तबके को अपनी नीतियों से, अपने स्टैंड से, खासकर जो एफर्मेटिव एक्शन के इश्यूज थे, खासकर ओबीसी शूद्रों के जो इश्यूज थे, सामाजिक रूप से जिनको शूद्र कहा जाता है, उनको उन्होंने नाराज़ किया कांग्रेस नेताओं ने, और उसको आज तक लोग भूले नहीं हैं और शायद इसीलिए कांग्रेस पार्टी को अब तक लोग दंडित किए जा रहे हैं। तो ये कांग्रेस पार्टी को ज़रूर समझना पड़ेगा कि आखिर उसकी जो खिचड़ी है वो पक क्यों नहीं रही है। वो इतने दिनों से खिचड़ी पकाने की कोशिश कर रही है उत्तर प्रदेश में, बिहार में भी कोशिश करती है, लेकिन वो पकती नहीं, हमेशा कच्ची रह जाती है। तो एक ये सोचने की बात है। और दोस्तों, HafteKiBaat में आज दूसरी जो बहुत महत्वपूर्ण खबर है वो शरद पवार ने आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की है। एक घंटे मुलाकात हुई। आपको याद होगा कुछ समय पहले उद्धव ठाकरे, जो इस अलायंस के, महाराष्ट्र के इस अलायंस के मुखिया हैं, वो मुख्यमंत्री हैं, वह भी मिले थे। खैर वो तो प्रशासनिक कारणों से भी मिल सकते हैं, लेकिन शरद पवार का आज मिलना बहुत दिलचस्प है, क्योंकि कुछ ही दिन पहले की बात है, प्रशांत किशोर पर्दे के पीछे थे और बहुत सारे नेता आगे थे और उन लोगों ने शरद पवार के घर पर एक विकल्प देने के नाम पर एक नया एक, एक कवायद शुरू की थी। तो अब इस बार मसला क्या है, कहीं ऐसा तो नहीं कि सीबीआई, ईडी और आईबी और इस तरह के जो तमाम जो मामले महाराष्ट्र में हाल के दिनों में आ रहे हैं उनको लेकर डिस्कशन था, या राजनीतिक था, या राष्ट्रपति के अगले चुनाव को लेकर था, कौन जाने। जब तक इन दो बड़े नेताओं में से कोई तीस कोई न बताए या इनकी तरफ से कोई तीसरा न बताए तो। लेकिन अटकलों का बाजार बहुत गर्म है कि क्या कुछ नई पैंतरेबाजी चल रही है महाराष्ट्र में, देखना होगा। दोस्तों, तीसरी खबर हमारी करगिल के कस्बे का नाम आपने जा, जाना होगा, आपने सुना होगा, करगिल में लड़ाई हुई थी इंडो पाकिस्तान के बीच में, और उस कल करगिल कन्फ्लिक्ट ने पूरे देश में करगिल को मशहूर कर दिया था। लेकिन अभी हाल में करगिल बहुत शांत इलाका है, वहाँ आतंकवाद वगैरह भी नहीं रहा है। वहाँ पर भारत पाकिस्तान के बीच में जरूर गोलेबारी होती है, लेकिन वहाँ पर टेररिज्म, एक्सट्रीमिज्म, अलगाववाद, इस तरह की कोई चीज़ नहीं है। लेकिन लद्दाख के उस करगिल शहर के, करगिल कस्बे के चार लड़कों को, संभवतः दो को पहले और बाद को कुछ और अरेस्ट कर लिया गया था। और जो अरेस्ट किए गए थे लोग, उन सभी को ये उन पर इल्जाम लगाया गया था कि 29 जनवरी को इजरायली एम्बेसी जो भारत में है दिल्ली में, उसके पास जो बम विस्फोट हुआ था उसके वो संभवतः अभियुक्त थे और उसके लिए बड़ी बड़ी एजेंसियां सरकार की वो गईं और उन्होंने नाजिर हुसैन, जुल्फिकार अली और एजाज हुसैन, मुजफ्फर मुजम्मिल मुजब्बिल हुसैन को गिरफ्तार कर लिया। अब सवाल इस बात का है कि ये सारे पढ़ने लिखने वाले लड़के थे, ये कैंपस अटेंड करने वाले लड़के थे जो कोरोना दौर में कैंपस में न जाकर और घर पे बैठ के पढ़ाई करते थे। इसमें कुछ एक और थे जो छोटा मोटा काम कर रहे थे। इनका कोई आपराधिक इतिहास नहीं है, दूर दराज से अलगाववाद उग्रवाद से कोई मतलब नहीं। लेकिन अब सरकार तो अरेस्ट कर ली, सरकार सरकारी एजेंसियों ने अरेस्ट कर लिया, कहा कि ये इनके पास सबूत हैं। क्यों? क्योंकि किसी एक ने ट्वीट ट्वीट कर दिया था कुछ उस इश्यूज पर, तो ट्वीट का अंदेशा पाकर शायद एजेंसियों ने इनको अरेस्ट कर लिया। उनको अब दिल्ली के जो मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट हैं डॉक्टर पंकज शर्मा, उन्होंने न केवल बेल दे दी है, जमानत दे दी है, बल्कि ये कहा है कि इन लड़कों को प्रथम दृष्टया देखने पर बिल्कुल बेगुनाह नजर आते हैं, इनका कोई रिकॉर्ड नहीं है, इसलिए इनके करियर को खराब नहीं किया जाना चाहिए इस तरह के इल्जामात में लंबे समय तक जेल में रखकर, इसलिए इनको जमानत देते हैं। तो ये एक किस्सा, इस तरह के बहुत सारे केसेस होते हैं। आपको याद होगा एक केरल के बड़े मशहूर पत्रकार कप्पन सिद्दीकी, उनको तो अरेस्ट कर लिया गया इसलिए कि हाथरस वो जा रहे थे कवर करने, दलित लड़की पर जो अत्याचार हुआ था उसकी हत्या हो गई थी, और गलती उनकी ये थी कि उन्होंने एक ऐसे संगठन के कुछ लोगों की गाड़ी पर वो बैठ गए थे जो कंट्रोवर्शियल है और जो सरकार की नज़र में आपत्तिजनक काम करता है, और इसके एवज में उन पर यूएपीए लग गया और आज तक वो जेल में है। तो इस देश में कम्युनिटी को लेकर, कुछ समुदायों को लेकर, कुछ इलाकों के लोगों को लेकर कब कौन किसको अरेस्ट कर लेगा और कब तक जेल में रखे रहेगा। अनेक देश के ऐसे इश्यूज हैं, ऐसे केसेस हैं जिनमें तेरह तेरह साल बेगुनाह, बिल्कुल निर्दोष लोगों को जेल में रखा गया और जब उनको छोड़ा गया तो उनकी आधी उम्र, एक्टिव लाइफ की आधी उम्र गुजर चुकी थी। इतनी न जाने कितनी कहानियां हमने आपको पहले सुनाई हैं, दूसरे और टेलीविज़न चैनलों ने, दूसरे और अखबारों ने भी छापी हैं। तो ये किस्सा करगिल के इन लड़कों के साथ हुआ है। केस अभी बाकी है, लेकिन जमानत एक बड़ा संकेत है और ख़ासकर उसका जजमेंट जमानत का। एक और केस हुई है हाल के दिनों में, लखनऊ में पिछले दिनों एक रिक्शा ड्राइवर, एक बैटरी विक्रेता को 11 जुलाई को बड़े बड़े बम विस्फोट की आशंका के मद्देनजर गिरफ्तार कर लिया गया। पहले दो को गिरफ्तार किया गया, फिर कुछ और को गिरफ्तार किया गया और बताया गया कि 15 अगस्त से पहले ये कोई प्रेशर कुकर बम विस्फोट की योजना बना रहे थे। हम नहीं जानते कि इस केस में कितनी सच्चाई है या कितना नहीं है, लेकिन इस केस में भी एटीएस ने गिरफ्तार इनको किया है। इन परिवारों के लोगों का कहना है कि इनका कभी कोई रिकॉर्ड नहीं रहा है और दूसरे जो जांच करने वाले लोग गए हैं उन्होंने भी कोई अभी तक इनके कोई पुराने रिकॉर्ड नहीं खंगाले हैं, न तो बताए हैं कि इन्होंने ऐसा कुछ किया। तो ये जो कहानी है, देखिए अब इसका पटाक्षेप कैसे होता है, इसका नतीजा क्या निकलता है। हम केवल इस स्टोरी को आप तक सामने लाना चाहते थे कि ये इशू क्या था, ये मुद्दा क्या था और आगे क्या होने वाला है, इस पर ज़रूर हमें नज़र रखनी चाहिए। और दोस्तों, बिल्कुल चलते चलते हम आपको बताएं कि दानिश सिद्दीकी, जिनका जिनकी शहादत की खबर हमने कल सुनी, और वो कंधार जो कंधार जो अफ़गानिस्तान का शहर है, इलाका है, उसके पास वो आ, उनकी हत्या कर दी गई। और आ, माना ये जा रहा है कि जो अफ़गान अफ़गानिस्तान की जो आ, सेना है और जो तालिबान, इन दोनों के बीच में क्रॉस फायर में वो मारे गए, ऐसा माना जाता है। लेकिन ज़्यादा जो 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 खबरें आ रही हैं उसमें कहा जाता है कि तालिबान की गोलियों से मारे गए। लेकिन तालिबान ने एक अजीब उनके एक प्रवक्ता ने एक स्टेटमेंट दिया है कि अगर उनको मालूम होता कि कोई जर्नलिस्ट है उस गाड़ी में तो वो ऐसा हरगिज़ नहीं करते। बहरहाल जो भी हुआ, लेकिन दान दानिश आ, जैसा एक दानिश सिद्दीकी जैसा एक होनहार, प्रतिभाशाली, साहसी, ईमानदार एक पत्रकार चला गया। वो सिर्फ एक छायाकार नहीं थे, एक शानदार पत्रकार थे, एक बेहद प्रतिभाशाली और ऑब्जेक्टिव यानी वस्तुगत ढंग से काम करने वाले एक प्रेस छायाकार थे। उनकी उनके जो फोटो उनका जो फोटो जर्नलिज्म है उस पर इबारतों की ज़रूरत नहीं, एक फ़ोटो ही पूरी कहानी कह देता है। उन्होंने कोरोना दौर में जो मौतें हुई, जिस तरह से चिताएं जलाई जाती थीं, जिस तरह से हालात थे, सरकारें छुपाना चाहती थीं, लेकिन उनका एक फ़ोटो पूरी दुनिया में मशहूर हो गया और उस फ़ोटो से पूरी दुनिया ने जाना कि भारत की स्थिति कितनी भयानक है, खासकर सेकेंड वेव में। और दोस्तों, इसी तरह से दानिश सिद्दीकी की एक और बहुत मशहूर जो जो उनका चित्र था वो रोहिंग्याज पर जो एट्रोसिटीज़ का है, खासकर म्यांमार में, और उस फोटो पर उनको पुलित्जर अवार्ड मिला था 2018 का, पूरी दुनिया में मशहूर हो गए थे। इसके अलावा उन्होंने सीए विरोधी, एनआरसी विरोधी जो एजिटेशन चलता था डेमोक्रेटिक ढंग से छात्रों का, उसमें उन्होंने उस पिस्तौल चलाने वाले कट्टरपंथी, एक हिंदुत्ववादी कट्टरपंथी एक युवक जिसकी उम्र 17-18 साल बताई जाती थी, उसको उन्होंने पिस्तौल चलाते हुए जैसे लगता है कि अब गोली दागेगा, उसी उसी के साथ सामने से फ़ोटो लिया था और वो अद्भुत फोटोग्राफ था। पूरे देश क्या पूरी दुनिया में वो फोटो चला गया। शायद इसीलिए हमारे देश के बहुत सारे लोग उनसे नाराज़ हुए। और मज़े की बात है कि वही लड़का जो 17-18 साल का बताया जाता था, कुछ ही दिन पहले संभवतः 4 जुलाई को पटौदी में एक समागम में जो एक दक्षिणपंथी पार्टी के समर्थकों ने जुटाया था और उसमें उसने फिर से जहर उगलने की कोशिश की थी और तमाम जहरीले बातें उसने की थी, जिसकी वजह से हिरासत में लिया गया। और अभी पता चला है कि दिल्ली के ही सॉरी गुड़गांव के ही जुडिशियल मजिस्ट्रेट ने उसको जमानत देने से इनकार कर दिया है। तो वो फोटोग्राफ जो जामिया रोड पर लिया गया था बंदूक पिस्तौल तानते हुए, वो फोटोग्राफ भी उन्हीं का था। और दोस्तों, कश्मीर के फोटोग्राफ्स और ख़ासकर कोरोना दौर के पहले फेज़ में जब लोग अपने अपने घरों को मजदूर जा रहे थे, उस दौरान जो उनकी त्रासदी भरी जो तस्वीरें हैं, लोगों के चेहरे पर तनाव और दमन और उत्पीड़न की जो रेखाएं हैं वो बिल्कुल साफ झलकती हैं। तो ऐसे दानिश सिद्दीकी को मेरा सलाम, श्रद्धांजलि और बहुत दुखद ये घटना है और हमें ज़रूर इस बात का फ़िक्र करना चाहिए कि कैसे खासकर जो कन्फ्लिक्ट जोन्स हैं, कैसे उसमें जर्नलिस्ट बेहतर ढंग से कोऑर्डिनेट करें और कैसे काम करें। तो इन शब्दों के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।